तो मेरा नाम है अमित खटर हम कर रहे हैं पावर मिल 2024 और इसमें हम देखना चाहते हैं कि क्या-क्या चीजे नहीं आई हैं पावर मिल के अंदर तो पिछले ट्रोड में हमने देखा कि फ्लो लाइन फिनिशिंग में अगर मेरे पास दो कर्व हैं तो उसको बड़े अराम से मैं कर दै कि बेहां नहीं है जिए फ्लो लाइन फिनिशिंग में टूटली नहीं बिल्कुल चीज आई है वहस पाएरल की कि तो कैसे होगा सबसे पहले हमने एक ब्लॉक तो चाहिए हमारे को कोडिनेट सिस्टम भी चाहिए एक और चीज़ हमने देगी थी कि अगर आप फाइल पावर मेल में लेकर आप लेगा तो मॉडल के साथ साथ उसके कोडिनेट सिस्टम भी आ जाए तो यह भी एक अच्छी चीज़ नहीं आई है मॉडल लेकर आएंगे तो कोडिनेट सिस्टम भी आ जाएगा साथ उसके मुझे यहां पर आके नए सिरे से क्रिएट नहीं करना वड़े हैं ठीक है तो कोडिनेट सिस्टम को यूज कर सकते हैं उसके बाद हमारे को एक टूल चाहिए फिनिशिंग के लिए तो हमने का जी हमार लुडर भी चाहिए और इसका अच्छा सा नाम देदो बाल मिल जी तो इसका हमने नाम देगे टूल आ गया उसके बाद हमारे को क्या चाहिए उता है जो पहले नहीं चाहिए उता था फ्लोलाइंट बिनिशिंग में वह है सैट जैसे हमने यहां पर देखा ना लेवल्स हैं सब्सक्राइब करना पड़ेगा सर्फिस का मैंने आजी मुझे यह तीन सर्फिस जो है मैंने शिफ्ट दबा के सेलेट करने चाहिए और इसको सेट के अंदर एक्वायर कर लिए राइट क्लिक करके एक्वायर कर लिए अ क्य虹 मेराद मॉडल बंद कर दी यह अ जिसको वर मैं मुझीनिंग करना जाता हूं ठीक है तो ऐसी सरसर्फिस के ओपर मैं फ्लोय लाइन फिनिंश नी चला सकता था त। आ Myador कोिसंफ parties साइड वाल थ cabe चाहिए होसनी अब क्या करें चैक्कर आहिद जाएं है और एक एंड कि दूए यानिकि उसको स्टार्टिंग बतानी एक एंड करो इट करो करो यह बार कर 10 अंब करो यह हम आद हुली वह एक्टिव कर लेते हैं और इसकी कॉंपोजेट कर विए अधर वाले जबाएं तो यह अंडरकट्स वगारा में भी चलेगा जितने मुझे समझ है मैंने भी चला के नहीं देखा पर मेरे को तो काफियत तक उमीद है यह अंडरकट में भी चलेगा तो टूल बात पर जाएंगे फ्लो लाइन फिनिशिंग में जाएंगे जाएंगे यहां पर दो ऑप्शन आ रही है ऑन सर्फिस चलाना या टूल टिप वाला चलाना है ऑन सर्फिस वही सेम है जो पहले हम चलाते होते थ है ना सारा कुछ बनाते अब यह नहीं आप्शन आई है टूल टिप की इसमें क्या है आप स्टार्टिंग कर बताओ एंड कर बताओ और जो हमने सेट बनाया सर्फिस का वह बताओ वान वे डिरेक्शन में स्पाइरल चलाना चाहते हैं एक में के स्टैप और करेंगे जो हमा स्टार्टिंग करेंगा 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 और टूल पाथ क्रियेट करेंगा इसको बोलते मॉर्फ मॉर्फ मास्टर कैम है जो मास्टर कैम में मॉर्फ का टूल पाथ होता है एंक्स के अंदर कंटूर कंटूर एरिये के अंदर एरिया मिली इसको चला के देख सकते हैं सिम्मिलेट करके देख सकते हैं है नाइट क्लिक करो सिम्मिलेट स्टार्ट स्पीड थोड़ी स्लो कर लेकिंग तो यह भी बहुत बढ़िया बात है जिसमें इसने बार वाली कर्व को और अंदर वाली कर्व को दोनों को आपस में मेंटेन कर लिए अधिया और वहां तक जाते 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 वह अपनी शेफ भी चेंज करता जा रहा है पार कि इस शर्ट में इसको ब्लेंडवी भी बहुते हैं ब्लेंड टूल पार तो यह तरी के से दो कर्व जो हैं वह आपस में ब्लेंड हो गी तो यह तो सिर्फ हमने समझने के लिए इतना बनाया तो यह हमारे को सोचना पड़ेगा कि किस एरिये में मेरे को चलाना तो उसके हिसाब से हम करव बना के चला सकते हैं तो बड़िया लगी होगी टिप जो पावर में नहीं आई है तो वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो नेक्स टॉल में हम इसके बैक साइड में चला के देखते हैं इसकी बाहर वाली बाउंडरी है यह वली कर्व है एक यह वली कर्व है तो इसको टूल टिप से भी बना के देखेंगे और जो है पहले वाला तरीका है उससे बना के देखेंगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना बैल आइकन दबाव ताक कि नोटिफिकेशन मिल सके झाल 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 झाल